Small cap and mid cap mutual funds के अंदर इनफ्लो जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है, उसी के साथ साथ फंड मैनेजर्स के ऊपर प्रेशर भी बढ़ता जा रहा है। इसी कारण से शायद ये अपनी कैश में होल्डिंग्स बढ़ा रहे हैं। यदि अभी करंट लेटेस्ट होल्डिंग की बात करें तो 20 परसेंट मिड कैप्स जो म्यूचुअल फंड्स हैं उनके अंदर ओवर 5 परसेंट की कैश होल्डिंग्स है और इसी के साथ लगभग 50 percent small cap mutual funds के अंदर मोर देन 5 परसेंट की कैश में होल्डिंग्स है। और ये होल्डिंग्स आपको जो बड़े बड़े मेजर एएमसीज हैं उनके अंदर 10 परसेंट या उससे भी ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो Hello Everyone, राम राम, मैं हिमाचल सिंह आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं Investment Ka Funda चैनल में। उससे पहले जो मैंने टॉपिक आपको बताया है कि कैश होल्डिंग्स स्मॉल कैप या मिड कैप म्यूचुअल फंड्स के अंदर क्यों बढ़ रही है, ये कैश होल्डिंग्स रखना जरूरी क्यों होता है, क्या इसके मतलब पॉजिटिव साइंस हैं, क्या नेगेटिव इफेक्ट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। जो सबसे बड़ा अभी आपको साइन इसका दिखाई देगा, जैसे कि मार्केट में बहुत उठापटक देखने को मिल रही है, उसी के साथ साथ पिछले कुछ समय में यदि बात करें पिछले एक दो साल की ही, तो यहाँ पर डबल अमाउंट हो चुका है लगभग एएमसी के अंदर जो एयूएम जो इनफ्लो आता है, वो भले हम स्मॉल कैप की बात करें या फिर मिड कैप की बात करें, लार्ज कैप में सिग्निफिकेंट है, उतना ही है, कम हुआ है, लेकिन स्मॉल कैप में सबसे ज्यादा इनफ्लो में ग्रोथ देखने को मिली है। तो कैश रखने का मतलब क्या होता है, जब बहुत ज्यादा इनफ्लो आ रहा है तो इसका मतलब क्या है, उनको एक वैल्यूएशन पर Stocks नहीं मिल रहे हैं, बहुत अच्छी कंपनीज उनको सही प्राइस पर नहीं मिल रही हैं, कंपनी के वैल्यूएशंस बहुत हाई हैं, इसलिए वो कुछ पोजीशन अपनी होल्ड कर रहे हैं कैश के अंदर। जब मौका मिलेगा वो Stocks खरीद लेंगे। और जब किसी बड़ी एएमसी या फिर किसी पर्टिकुलर स्कीम्स में बहुत ज्यादा इनफ्लो आता है तो फंड मैनेजर की मजबूरी भी होती है कि उसको बहुत ही वो मतलब सीरियस होकर बहुत ज्यादा मतलब उनको जांच परख करके Stocks तलाशने पड़ेंगे। और एक पॉइंट और होता है, यदि कोई इमीडिएटली रिडम्पशन आएगा, जैसे कि मान लीजिए रिडम्पशन आपने आज रिक्वेस्ट डाली, तो जब कैश में होल्डिंग्स रखते हैं तो उसका एक सेफ्टी मेजर ये भी होता है कि जो कैश में उन्होंने होल्डिंग रखी है उससे आपका जो है रिडम्पशन करके तुरंत आपको एएमसी जो है पैसे दे देगी। ये कुछ परसेंटेज ऑफ बाइफर्केशन वो एएमसी अपने फंड के अकॉर्डिंग करती हैं कि कितना मतलब रिडम्पशन की रिक्वेस्ट आएगी तो कितना कैश में से वो रिडीम करके दे देंगे, और कभी टिपिकल टाइम हुआ तो कैश में से छोटे मोटे रिडम्पशन जो करके आपको दे देंगे। तो ये सेफ्टी मेजर्स होते हैं। और जब बहुत ज़्यादा होल्डिंग्स कैश में रखे जाए तो इसका मतलब क्या है कि वो वैल्यू इन्वेस्टिंग उनको नहीं मिल रही है, वो अच्छे Stocks ढूंढ रहे हैं, तलाश कर रहे हैं, और अच्छे आईपीओज भी उनको अभी मार्केट में नहीं मिल रहे हैं। तो ये तो हो गया कि कैश होल्डिंग्स बढ़ती क्यों है, इसका मतलब क्या है। इसके अलावा और भी फर्दर इसमें पॉइंट्स कंसीडर किए जा सकते हैं, लेकिन मेन आपको समझने के लिए, कंसीडर करने के लिए ये पॉइंट्स इनफ है। ठीक है, अब चलते हैं, पहले हम देखेंगे मिड कैप्स में कितनी होल्डिंग है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मिड कैप्स के अंदर भी जो 20 परसेंट एएमसी यानी म्यूचुअल फंड स्कीम्स हैं उनके अंदर लगभग 5 परसेंट या उससे ज्यादा की कैश होल्डिंग्स अभी बढ़ी हुई देखने को मिल रही है लेटेस्ट।
और 50 परसेंट से ज्यादा स्कीम जो स्मॉल कैप की है उनमें 5 परसेंट से ऊपर की होल्डिंग्स आपको कैश में देखने को मिलेगी। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, यहाँ पर आपको मिड कैप्स की Cash Holding पहले मैं दिखा देता हूं। यहाँ पर फंड का नाम है एब्सोल्यूट इन करोड़, यानी कि जो वैल्यू अभी कैश में है वो करोड़ में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। और परसेंटेज ऑफ एयूएम, जो इनका साइज है फंड का, उसका कितना परसेंटेज अभी ये कैश में होल्ड किए हुए हैं पर्टिकुलर स्कीम। कुछ जो मेजर स्कीम्स हैं उनके नाम विद मतलब अमाउंट कितना है और कितना परसेंटेज ऑफ एयूएम है। बाकी एक सबसे नीचे आपको देखने को मिलेगा अदर्स। अदर्स में सेम कैटेगरी की सारी स्कीम आ गई, उसका कितना जो बाकी के बचे हुए फंड है कितना कैश में वैल्यू है और कितना टोटल यानी कि एयूएम का परसेंटेज ऑफ कैश में होल्डिंग है, ठीक है। तो यहाँ पर नंबर वन पर मिड कैप में, अब नंबर वन पर है मतलब सबसे ज्यादा होल्डिंग है इसके अंदर वैल्यू वाइज, ठीक है, परसेंटेज वाइज नहीं वैल्यू वाइज। यदि किसी में वैल्यू वाइज ज्यादा भी है लेकिन उस फंड का साइज ही बहुत बड़ा है तो वो वैल्यू वाइज उसी प्रकार से जो है कम हो जाएगा परसेंटेज, ठीक है। एचडीएफसी के अंदर चार हजार तिरानवे करोड़ की कैश की होल्डिंग है जो कि एयूएम का 6.8% होता है। एसबीआई के अंदर 1431 करोड़ की Cash Holding है, 8.7% की होल्डिंग होती है। एक्सिस के अंदर मिड कैप की बात कर रहे हैं, 1280 करोड़ की होल्डिंग है, 5.1% की ये कैश में होल्डिंग होती है percentage to the AUM. Motilal Oswal के अंदर बारह करोड़ की होल्डिंग है जो कि होती है 14.7%। अब देखिए 1280 एक्सिस में, 1247 मोतीलाल ओसवाल में, तो एक्सिस में 5.1% सेम अमाउंट ऑफ लगभग, ठीक है, और लेकिन मोतीलाल ओसवाल में 14.7% लगभग तीन गुना है, क्योंकि मोतीलाल ओसवाल का size as compare to Axis कम है, इसी कारण से वो परसेंटेज ऑफ एयूएम ज्यादा यहां पर देखने को आपको मिल रहा है। कोटक में एक हजार इकसठ करोड़ की जो है कैश में होल्डिंग है, 2.7% का जो परसेंटेज टू देयर एयूएम। अब नीचे है अदर्स, बाकी की जो स्कीम्स मिड कैप कैटेगरी की बची वहां पर चार हजार उनतालीस करोड़ की कैश में होल्डिंग है और जो कि उनके एयूएम को बैठता है 2.7%। और टोटल की यदि बात करें तो मिड कैप कैटेगरी में तेरह हजार एक सौ इक्यावन करोड़ की कैश में होल्डिंग है सारी स्कीम्स में मिलाकर, एएमसीज में मिलाकर, और ये 4.4% बैठता है टू देयर यानी कि एयूएम एसेट अंडर मैनेजमेंट। तो यह भी यदि कैटेगरी की बात करें लेस देन 5% है, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे 5% के ऊपर भी जाएगा तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके साइंस जो मैंने आपको शुरू में बताए हैं वही है। अब देखते हैं जो सबसे मेजर कैटेगरी यानी कि सबसे अभी तक पॉपुलर कैटेगरी जो म्यूचुअल फंड की यदि बात करें, स्मॉल कैप फंड्स हैं। पिछले यदि जब से आफ्टर कोविड पिछले 2-3 साल में बहुत बम्पर रिटर्न भी दिए हैं, हालांकि लॉन्ग टर्म में भी दिए हैं, लेकिन अभी इसकी जो पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा बढ़ गई है। तो स्मॉल कैप में यदि Cash Holding की बात करें, नंबर 1 पर एचडीएफसी है, 3020 करोड़ की होल्डिंग है, 10.56%। देखिए 10.5% के लगभग एयूएम का साइज जो है उनका, उसकी परसेंटेज इनके कैश में होल्डिंग की है। एक्सिस की यदि नंबर 2 पर बात करें, 2104 करोड़ की होल्डिंग है और इससे परसेंटेज बैठता है 10.73%, ऑलमोस्ट यानी कि 10.5 से भी ऊपर की परसेंटेज होल्डिंग इन्होंने कैश में की हुई है। निप्पॉन 2025 करोड़ की कैश में होल्डिंग है और ये परसेंटेज है 4.4% टू देयर एयूएम। एसबीआई 1655 करोड़ और ये परसेंटेज में है 6.48%।
क्वांट स्मॉल कैप की यदि बात करें, जो कि बहुत ही popular top in the category यदि बात करें पिछले पाँच सात तीन दो साल की, तो सबसे नंबर वन पर आपको ये जो है स्मॉल कैप फंड रिटर्न देते हुए दिख जाएगा। नौ सौ तिरपन करोड़ की कैश में होल्डिंग है इनकी और जी सत्रह हजार करोड़ के लगभग इनका एयूएम है, ऊपर नीचे थोड़ा बहुत होगा, पंद्रह सत्रह हजार के करोड़ के आसपास एयूएम है। नौ सौ तिरपन करोड़ की Cash Holding है, five point five three percent की जो यहाँ पर एयूएम का है इनका। और इस पर मैंने डिटेल्ड वीडियो भी आपके साथ शेयर की थी, dedicated to the quant small cap and quant I think flexi cap, flexi cap और इंफ्रा, इस तरह के फंड्स पर, मिड कैप पर मैं वीडियो शेयर कर चुका हूं, आप चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं। अब बचे बाकी के अदर फंड्स, अब उसमें बहुत सारी स्कीम्स आ जाती हैं जो कि आपने ऑलरेडी चैनल पर बहुत सारे रिव्यूज और डिटेल्ड पोर्टफोलियो में देख ही रखे होंगे। तो अदर्स में चौवन सौ उनहत्तर करोड़ की कैश में होल्डिंग्स है in the category of small cap, which is equivalent to 4.9% to their AUM, asset under management. यानी कि कुल मिलाकर यदि बात करें total in the category of small cap funds 15,225 crore की कैश में होल्डिंग है, which is equal to the 6.1% to their AUM size, और जो कि 2.5 ट्रिलियन का एयूएम साइज जो है स्मॉल कैप फंड्स का, उसका 6.1% जो है ये अपना कैश में होल्डिंग रख रहे हैं, which is more than 5%। अब वैसे basically it is considered to 1 to 5% की कैश होल्डिंग्स रख सकते हैं। यदि 5% के ऊपर जाता है सिग्निफिकेंटली, यदि पॉइंट्स में भी इंक्रीज होता है ना ये, तो वैल्यू कई करोड़ों में पहुंचती है, क्योंकि एयूएम साइज ही इतना बड़ा हो चुका है और अभी भी एयूएम साइज बड़ा नहीं हुआ है कोई, इससे डरने की जरूरत नहीं है। जो ये एयूएम साइज आपको दिखाई दे रहा है ना कि हाँ क्वांट स्मॉल कैप का पंद्रह सत्रह हजार करोड़ का है, फलाने म्यूचुअल फंड का जो है 20 25 40 45 करोड़ का, हजार करोड़ का है, तो ये जो है ना पाँच पाँच हजार करोड़ ये आपको महीने के अंदर ऐड होते हुए दिखेगा, हजारों करोड़ आपको दिन में आते हुए दिखेगा। क्योंकि जैसे जैसे पॉपुलैरिटी बढ़ेगी, जो लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस अभी नहीं है, जो लोग सोचते हैं कि हाँ पीपीएफ है, बैंक में एफडी है, क्योंकि वो रिस्क कभी नहीं ले सकते। जो पॉपुलेशन, जो जनरेशन गैप है, एक जनरेशन ऐसी है कि वो नियर रिटायरमेंट है और आफ्टर रिटायरमेंट है, जस्ट रिटायरमेंट हो चुका है, ठीक है, तो उनके पास क्या ऑप्शन बचते हैं, वो अभी इतना लर्निंग और इतना रिस्क कैपेसिटी उनके पास है नहीं। तो ये जो नेक्स्ट जनरेशन आएगा तो वहां पर क्या ऑप्शन है उनके पास, बैंक एफडी तो है नहीं, और उनको तो वैसे भी पॉपुलरली बहुत जल्दी अमीर बनना है, और जल्दी अमीर बनने के चक्कर में आपके साथ बहुत घटनाएं भी घट सकती हैं। तो सोच समझकर निवेश करें, पेशेंटली होल्ड करें। म्यूचुअल फंड और Stock Market में सीखने को बहुत कुछ है। यदि बिना सीखे आप पैसा बनाना चाहोगे तो आपके साथ कुछ ना कुछ ऐसा ना हो जाए जिससे कि आप डर कर बाहर हो जाओ मार्केट से हमेशा के लिए। तो मैं इसलिए बोलता हूं सीखिए, 10 लोगों की बातें सुनिए, जिसकी बात समझ में आए अपने लेवल पर क्रॉस चेक कीजिए, जो आपके लिए सुटेबल बैठता है उसी प्रकार से अपने Investment डिसीजन लीजिए। और Investment करने से पहले अपना सारी इमरजेंसीज, नियर फ्यूचर की इमरजेंसीज, आपके कैसे आप अपना एसआईपी का अमाउंट मैनेज करोगे, कैसे यदि आपको डायरेक्ट Stocks खरीदने हैं उसका पैसा कहाँ से मैनेज करोगे, ये सारी चीज़ें आपको सर्टेन इमरजेंसीज पहले से प्लान करनी पड़ेंगी। यदि आपका सारा कुछ वेल प्लान होगा, और उस पर मैं बेसिक से बेसिक वीडियोस आपके साथ साझा कर चुका हूँ, इवन मैं ये भी बता चुका हूँ लोगों को कैसे आपको अपने घर के डेली एक्सपेंडिचर को मेंटेन करना चाहिए, मैनेज करना चाहिए, जिससे कि योर फ्यूचर मतलब रिस्क जो है टेकिंग कैपेसिटी बहुत बढ़ जाएगी और अपने Investment को आप बहुत आसानी से कंटिन्यू कर पाओगे। तो ये थी video small and mid cap के कैश होल्डिंग्स पर, जिससे कि हमें समझ में आता है कि क्या किस प्रकार से मार्केट अभी चेंज होते हुए दिखाई दे रहा है और अपॉर्चुनिटीज हैं Stock Market में, इक्विटी मार्केट में हमेशा अपॉर्चुनिटीज देखने को मिलती रहेंगी। ऐसा कुछ नहीं है कि सब कुछ बर्बाद हो गया, कुछ नहीं है, डरने की जरूरत नहीं है, डराने वाले तो बहुत हैं यहाँ पर। पेशेंटली होल्ड कीजिए, यदि आपने सही स्टॉक और सही म्यूचुअल फंड में निवेश कर लिया है तब कोई दिक्कत नहीं है, आप उसके साथ बने रहिए, बाकी चीज़ों पर ध्यान रखिए और अफवाहों पर ध्यान ना दें, अपना खुद का सर्च रिसर्च भी करें और उसको होल्ड करें, लॉन्ग टर्म में आपके पैसे बन जाएंगे। यदि जानकारी समझ में आई, अच्छी लगी तो बाकी लोगों के साथ शेयर और इसको लाइक आप अवश्य कर सकते हैं। मिलते हैं कल फिर एक वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय भारत।